हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज मैं आपको बुकरम के ऊपर अलग अलग तरह के नेक कट करने की कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी, जिससे आप बुकरम के ऊपर किसी भी शेप का नेक आसानी से कट कर सकोगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें ना नेक की चौड़ाई को मार्क करना होता है। तो बुकरम को इस तरीके से आपने डबल फोल्ड करके रखना है और ऊपर वाली साइड की तरफ ना यहाँ से आपने चौड़ाई को मार्क करना है। तो मान लीजिए मुझे अपने नेक की जो चौड़ाई है वो सात इंच रखनी है, तो यहाँ पे मैं साढ़े तीन इंच मार्क करूँगी, क्योंकि हमने बुकरम को डबल फोल्ड करके रखा हुआ है। सात का आधा हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे सीधा सीधा। तो ऐसे हमने नेक की चौड़ाई को मार्क कर लिया। अब हमें नेक की गहराई को मार्क करना है। तो गहराई हम ऐसे भी मार्क कर सकते हैं, यहाँ से यहाँ से मार्क करेंगे तो थोड़ा कम डीप आएगा। अगर हम सीधे में अपनी गहराई को मार्क करेंगे तो थोड़ा ज़्यादा डीप आ जाएगा। तो मैं इस तरीके से सीधे में मार्क करूँगी अपनी गहराई को। नेक की गहराई मैं यहाँ पे साढ़े सात इंच ले रही हूँ। तो साढ़े सात को हमने इस तरीके से सीधा सीधा मार्क कर लेना है। अब हमें इसी डिमेंशन के अंदर अपना नेक ड्रॉ करना है। तो बुकरम को ऐसे सीधा करके रखेंगे। अब हमने नीचे वाली साइड से ना साढ़े सात इंच से ऊपर दो इंच इस तरीके से मार्क कर लेना है। अगर आप बिगनर्स हो तो आप दो इंच को भी ऐसे सीधा सीधा मार्क कर सकते हो। तो अब मैं ऊपर वाली साइड में ना राउंड नेक ड्रॉ कर रही हूँ। तो राउंड नेक को पहले हम धीरे धीरे मार्क करेंगे। जो भी मार्किंग हमारी बिल्कुल परफेक्ट आ जाएगी हम उसे डार्क कर लेंगे। तो अगर आप बिगनर्स हो तो आप नेक को इसी तरीके से ड्रॉ करें, आपकी जो नेक की शेप है वो अच्छे से आएगी। अब हमने ये नीचे वाले दो इंच वाले मार्क में से ना एक इंच इस तरीके से ड्रॉ कर लेना है, ऐसे। तो ये गैप हमारा लगभग दो इंच है ना। तो अब हमने क्या करना है, नीचे से लगभग एक इंच ऐसे ऊपर की तरफ डायगोनल शेप में मार्क करना है। नीचे कोने से इस तरीके से मार्क करेंगे एक इंच को। अब हमने ना ये वाली मार्किंग को ये वाली मार्किंग से ऐसे मिला देना है डायगोनल शेप में ही। ये जो इसके बीच वाला गैप है ना, ये लगभग एक इंच का आपका होना चाहिए, यानी कि टोटल दो इंच का होना चाहिए, क्योंकि हमने बुकरम को डबल फोल्ड करके रखा है। तो इस तरीके से ऊपर वाले मार्क को इससे मिला देंगे। तो अब हमें बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम ड्रॉ करनी है लगभग पौना पौना इंच। तो पौना पौना इंच ना या तो आप इंची टेप के साथ मार्क करके भी ले सकते हो या फिर इस तरीके से आप ऐसे मार्क कर सकते हो पौना पौना इंच को। अगर तो ये वाला नेक आपको बाहर की तरफ पलटना है तो, तो आप एक एक इंच भी एक्स्ट्रा बुकरम बाहर की तरफ मार्क कर सकते हो। अगर आपने बाहर की तरफ नहीं पलटना है तो आपने पौना इंच ही एक्स्ट्रा बुकरम लेनी है। तो अब हम इस नेक को अपनी मार्किंग के अकॉर्डिंग कट कर लेते हैं, पहले बाहर से फिर अंदर से। तो ये हमारा डायमंड कट वाला neck design ऐसे कट हो जाएगा। अब हम इसे अंदर से कट कर लेते हैं अपनी मार्किंग के बिल्कुल साथ साथ।
तो ये जो neck design है ना हमारा ऐसे आ जाएगा राउंड नेक के नीचे डायमंड कट, और यहाँ पे आप लूप भी लगा सकते हो, कोई बटन भी लगा सकते हो। तो ये देखिए बुकरम के ऊपर हमने कितनी आसानी से ये वाला नेक कट कर लिया है। तो चलिए अगला नेक कट कर लेते हैं। उसके लिए मैंने बुकरम को ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हम सबसे पहले नेक की चौड़ाई को मार्क करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया है। तो मैं यहाँ पे नेक की जो चौड़ाई है वो लगभग सात इंच रख रही हूँ। तो सात इंच के लिए मैं यहाँ पे साढ़े तीन इंच मार्क करूँगी, क्योंकि हमने बुकरम को डबल फोल्ड करके रखा हुआ है, इसीलिए हम सात का आधा लेंगे। तो साढ़े तीन इंच को हमने सीधा सीधा मार्क कर लिया है। अब हम नेक की गहराई को मार्क करेंगे। तो गहराई मैं ऐसे सीधे में मार्क कर रही हूँ, लगभग साढ़े सात इंच। आप अपने अकॉर्डिंग जितना भी डीप नेक रखना चाहते हो उतना रख सकते हो। तो मैंने ऐसे साढ़े सात इंच को सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो ऐसे हमने नेक की चौड़ाई और गहराई को मार्क कर लिया है। अब हम ऊपर वाली साइड से ना ऐसे यहाँ से साढ़े तीन इंच नीचे की तरफ मार्क करेंगे। ऊपर वाली साइड से साढ़े तीन इंच हमने ऐसे मार्क करना है और यहाँ पे एक इंच से लगभग एक पॉइंट कम ऐसे मार्क कर लेंगे। एक इंच से एक पॉइंट कम लेना है आपने यहाँ पे और इस तरीके से सीधा सीधा मार्क कर लेना है। और फिर फिर हमने नीचे की तरफ एक इंच से एक पॉइंट कम वैसे ही नीचे की तरफ सीधा सीधा मार्क करना है, सिर्फ एक इंच से एक पॉइंट कम। ऐसे फिर एक एक इंच से एक पॉइंट कम इधर को मार्क करेंगे इस तरीके से। फिर से एक इंच से एक पॉइंट कम नीचे की तरफ मार्क करेंगे। तो अब फिर से हमें यहाँ से एक इंच से एक पॉइंट कम इस तरीके से मार्क करना है। अब हमें यहाँ से ना नीचे की तरफ नेक को शेप देनी है। यहाँ से आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप दे सकते हो। वैसे तो आप यहाँ से सीधा वी भी दे सकते हो नीचे की तरफ, अगर आप सीधा वी नहीं देना चाहते तो आप यहाँ से हल्का राउंड वी भी दे सकते हो। इस तरीके से आपको हल्का राउंड we mark करना है। इसे हम डार्क कर लेते हैं। तो ये हल्का राउंड वी आ गया, आप ऐसे सीधा वी भी दे सकते हो। अब हमें बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम को ड्रॉ कर लेना है, लगभग पौना पौना इंच। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो ऐसे हमने इसको बाहर से तो कट कर लिया है। अब हम इसे अपने अंदर वाली मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो ये वाला नेक भी हमारा ऐसे कट चुका है। तो अभी मैं आपको इसको खोल के दिखाती हूँ। तो ये रेडी होने के बाद हमारा ये नेक कुछ ऐसे आ जाएगा। आप इस नेक की चौड़ाई और गहराई अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जितनी भी आप रखना चाहते हैं।
तो अब हम अपना अगला नेक कट कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने बुकरम को ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हम इस पर अपने नेक की डायमेंशन को ड्रॉ करेंगे, गहराई और चौड़ाई को। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं नेक की चौड़ाई को मार्क कर रही हूँ लगभग तीन इंच, यानी कि टोटल हमारे पास नेक की चौड़ाई छः इंच आ जाएगी। तो तीन इंच को हमने ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, जो नॉर्मल स्टैंडर्ड साइज़ का नेक होता है वो छः इंच ही ब्रॉड होता है। तो अब हमें नेक की गहराई को मार्क करना है। तो गहराई मैं ऐसे सीधे में मार्क कर रही हूँ लगभग साढ़े छः इंच। आप जितनी भी नेक की गहराई रखना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे सीधा सीधा मार्क कर लीजिए। तो ऐसे हमने नेक की गहराई और चौड़ाई दोनों मार्क कर लिए हैं। अब हमें यहाँ नीचे से ना ऐसे राउंड में घुमाना है हल्का। पहले आप हल्का हल्का मार्क कर लीजिए, जैसे ही आपकी मार्किंग बिल्कुल परफेक्ट आ जाए आप उसको डार्क कर लीजिए। फिर ऊपर की तरफ राउंड में घुमाएंगे। अब हमने ऊपर की तरफ राउंड नेक ड्रॉ कर लेना है इस तरीके से। ऐसे आप अपनी मार्किंग को डार्क कर लीजिए। तो ये नेक हमारा ऐसे ब्यूटीफुल शेप में ड्रॉ हो चुका है। अब हमें बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम को ड्रॉ कर लेना है। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं, अंदर और बाहर दोनों तरफ से। तो ये नेक हमने अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लिया है। तो अभी मैं आपको इसको खोल के दिखाती हूँ। तो रेडी होने के बाद हमारा ये नेक कुछ ऐसे आ जाएगा। देखिए कितनी खूबसूरत शेप में कटा है ना। तो आप ऐसे कोई भी डिज़ाइनर नेक अपनी बुकरम पे आसानी से कट कर सकते हो। तो अब हम अपना अगला नेक कट करते हैं। उसके लिए मैंने बुकरम को ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हम इस पे अपने नेक की गहराई और चौड़ाई दोनों को मार्क कर लेते हैं। तो चौड़ाई मैं यहाँ पे छः इंच ही ले रही हूँ नेक की। तो तीन इंच को हमने ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो अब हमें नेक की गहराई को मार्क करना है। तो गहराई मैं ऐसे सीधे में मार्क कर रही हूँ लगभग सात इंच। आप अपने अकॉर्डिंग गहराई को मार्क कर सकते हैं। तो सात इंच को भी हम ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो यहाँ से हम हल्के हाथों से राउंड ड्रॉ करेंगे इस तरीके से। बिल्कुल हल्के हाथों से घुमाइए, अगर आपकी शेप अच्छी नहीं आती तो आप इसको दोबारा शेप दे सकते हो। अब हमें ऊपर की तरफ राउंड नेक ड्रॉ करना है ऐसे यहाँ से ही। तो अब हम इसे डार्क कर लेते हैं। तो ये ऊपर की तरफ राउंड यू नेक है और नीचे की तरफ डिज़ाइनर कट है इस तरीके से। अब हमें बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम को ड्रॉ कर लेना है और अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो ऐसे हमारा ये वाला नेक भी कट हो चुका है। तो अभी मैं आपको इसको खोल के भी दिखाती हूँ।
तो ये रेडी होने के बाद हमारा ये नेक ऐसे आ जाएगा। ये नेक आजकल काफ़ी ट्रेंडी है, आप भी अपनी कुर्ती पे ये वाला नेक ज़रूर ट्राई करें। तो अब हम अपना अगला नेक कट करते हैं। उसके लिए मैंने बुकरम को ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हम इस पे अपने नेक की डायमेंशन ड्रॉ कर लेते हैं। सबसे पहले हम नेक की चौड़ाई को मार्क करेंगे। यहाँ पे छः इंच ही मैं चौड़ाई ले रही हूँ, तो तीन इंच को हमने ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेना है। और यहाँ से अब हमें नेक की गहराई को मार्क करना है बिल्कुल सीधे में। तो सीधे में मैं नेक की गहराई जो है ना वो सात इंच ले रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग जितनी भी रखना चाहते हो उतनी रख सकते हो। तो सात इंच को भी हमने ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो अब हमें नेक के नीचे ना दो इंच का डिज़ाइन देना है। तो दो इंच को हम इस तरीके से नीचे की तरफ से मार्क कर लेंगे। अगर आप बिगनर्स हो तो दो इंच को आप ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लो, फिर ऊपर की तरफ नेक ड्रॉ करो। अब हमें ऊपर की तरफ राउंड नेक ड्रॉ करना है। तो वैसे ही आप पहले धीरे धीरे मार्क करके देख लीजिए, जो भी मार्किंग आपकी बिल्कुल परफेक्ट आ जाए आप उसे डार्क कर लीजिए। तो ऐसे हमारा ये राउंड नेक ड्रॉ हो जाएगा। तो ऊपर की तरफ हमारा ये राउंड नेक ड्रॉ हो चुका है। अब हमने नीचे की तरफ हार्ट शेप ड्रॉ करनी है। तो नीचे वाली साइड से ना लगभग आधा इंच ऊपर से हम यहाँ से हार्ट की शेप देते हुए आएंगे इस तरीके से। तो अब हम बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम को ड्रॉ कर लेते हैं लगभग पौना पौना इंच। तो ऐसे हार्ट शेप में ही हम एक्स्ट्रा बुकरम को भी ड्रॉ करेंगे नीचे से। तो अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो अब हम इसे अंदर से भी कट कर लेते हैं। तो ऐसे हमारा ये नेक कट हो चुका है। तो अभी मैं आपको इसको खोल के भी दिखाती हूँ। तो हमारा ये नेक कुर्ती पे रेडी होने के बाद कुछ ऐसे आ जाएगा। राउंड नेक के नीचे हार्ट शेप आ जाएगी। तो I hope आपको मेरे ये अलग अलग नेक कट करने के टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छे लगे होंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.